इसके बाद हम देखते हैं पोटेशियम परमैंगनेट के रासायनिक अभिक्रियाओं को। पोटेशियम परमैंगनेट एक प्रबल ऑक्सीकारक होता है और यहाँ पर हम देखिए पोटेशियम परमैंगनेट में इसकी ऑक्सीकरण अवस्था मैग्नीज की प्लस सेवन होती है और जो जो कि इसकी उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था है। और इसका मतलब यह है कि यह और उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में नहीं जा सकता, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन त्याग कर अपचायक के रूप में कार्य नहीं कर सकता। इसका मतलब यह हुआ कि यह भी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखेगा और स्वयं अपचयित होगा तथा विभिन्न अभिक्रियाओं में दूसरे स्पीसीज को ऑक्सीकृत करेगा। यहाँ पर हम देखें कि जहाँ पोटेशियम डाइक्रोमेट केवल अम्लीय माध्यम में एक ऑक्सीकारक की तरह कार्य कर रहा था, लेकिन जो पोटेशियम परमैंगनेट है वह भिन्न-भिन्न माध्यमों में इसकी जो ऑक्सीकरण प्रक्रिया है वह भिन्न-भिन्न प्रकार की होती है। यदि हम अम्लीय माध्यम लें तो अम्लीय माध्यम में जो, जब इसकी क्रिया कराई जाती है तो इसकी क्रिया कुछ इस तरह से होती है। यहाँ पर K M N O four plus three H two S O four is equal to K two S O four plus M N S O four plus three H two O plus five O. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जब अम्लीय माध्यम में पोटेशियम परमैंगनेट की क्रिया होती है तो यह यहाँ पर पाँच मोल नेसेंट ऑक्सीजन, नवजात ऑक्सीजन ये उत्सर्जित करता है। और इस तरह से जब इसका हम इसीलिए जब हम इसका तुल्यांकी भार निकालते हैं, क्योंकि किसी भी ऑक्सीकारक का तुल्यांकी भार बराबर होता है उसके मॉलिक्यूलर मास, यानी कि जो उसका अणुभार होता है उसमें हम डिवाइड करते हैं उसके द्वारा ग्रहण किए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या को। तो यहाँ पर हम देखें कि यह जो K M N O four था उसमें यह प्लस सेवन ऑक्सीकरण अवस्था में था और जब यह M N S O four बना रहा है तो यहाँ पर यह प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में चला गया है। तो यहाँ पर हम देखें कि प्लस सेवन से प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में जाने के लिए इसने पाँच इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए हैं। तो इस तरह से यहाँ पर इसका जो तुल्यांकी भार निकलेगा, यानी कि E is equal to होगा अणुभार बटा फाइव। तो इस तरह से यहाँ पर हमें जो इसका अणुभार होता है 158 है ना, उसको 5 से डिवाइड करेंगे तो हमें इसका जो तुल्यांकी भार प्राप्त होगा वह होगा 31। तो 31 ग्राम पर मोल। इसी तरह से हमने कि जब इसकी क्रिया हम क्षारीय माध्यम में करते हैं तो क्षारीय माध्यम में जैसे कि यहाँ पर हम ले रहे हैं two K M N O four plus two K O H potassium hydroxide, जो कि एक प्रबल क्षार होता है, इसके साथ जब इसकी क्रिया कराते हैं तो यह पोटेशियम मैग्नेट K2MnO4 plus H2O में परिवर्तित होता है, साथ ही साथ केवल एक नेसेंट ऑक्सीजन है ना यहाँ पर रिलीज होती है। तो इस स्थिति में हम देखें कि जब क्षारीय माध्यम है तो निकलने वाली, उत्सर्जित होने वाली ऑक्सीजन की जो मोलों की संख्या है वो कम होती है। और इस समय भी हम जब इसका इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे तो यहाँ पर जो इसका मॉलिक्यूलर वेट है उसको डिवाइड करेंगे वन से, यानी कि इस अवस्था में हम देखें तो इसका जो अणुभार है वह मौलिक तुल्यांकी भार के बराबर हो जाएगा। इसके बाद हम देखें कि उदासीन माध्यम में यह किस प्रकार से क्रिया करता है। तो उदासीन माध्यम में जब हम इसकी क्रिया करते हैं two K M N O four plus H two O जलीय विलयन में, तो यह हम देखें कि M N O two manganese dioxide में यह परिवर्तित होता है। Two M N O two plus two K O H plus three nascent oxygen यह उत्सर्जित करता है। तो यहाँ पर हम देखें कि यह प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट से एम एन ओ टू में मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट हुई plus four, plus seven oxidation state से प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में चला जाता है। तो यहाँ पर यह, ये तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, तो इस तरह से इसका जो इक्विवेलेंट वेट निकलेगा वह इसके अणुभार में तीन को तीन से डिवाइड करके प्राप्त होगा। तो इस तरह से हम देखें कि जैसे जैसे अम्लीय माध्यम में यहाँ पर हम देखें जब हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता ज़्यादा होती है उस समय इसके ऑक्सीकरण की जो प्रक्रिया है वह भी ज़्यादा होती है और यहाँ पर इसके इसका जो हम इसकी तुलना कर सकते हैं इसके मानक अपचयन विभव के द्वारा भी। तो जब हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज़्यादा होती है तो उस समय यहाँ पर मानक अपचयन विभव का मान भी ज़्यादा होता है, जबकि उदासीन माध्यम में हम देखें जहाँ पर हाइड्रोजन आयनों की संख्या कम होती है वहाँ पर इसके मानक अपचयन विभव का मान भी कम होता है। इस तरह से हम देखते हैं कि जो पोटेशियम परमैंगनेट है वह भिन्न-भिन्न माध्यमों में भिन्न-भिन्न प्रकार से ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। तो आइए अब उसके कुछ उदाहरण देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं अम्लीय माध्यम में। अम्लीय माध्यम में ये किस किस प्रकार से क्रिया करता है। पहला उदाहरण हम लेते हैं जिसमें फेरस आयनों का फेरिक आयनों में ऑक्सीकरण होता है। इसकी आयनिक अभिक्रिया को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, magnet ion M N O four minus plus यहाँ पर F E two plus ferrous ion है, प्लस क्योंकि अभिक्रिया अम्लीय माध्यम में हो रही है इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे H plus. तथा यहाँ पर हम देखें ऑक्सीकृत होने के बाद यहाँ पर जो आयरन है वो Fe3+ में चला जाएगा, जबकि जो मैग्नीज है वह स्वयं अपचयित होकर Mn2+ में चला जाता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे Mn2+ plus यहाँ पर Fe3+ plus यहाँ पर जल के अणु बनते हैं, इसके लिए हम लिखेंगे H2O। अब यहाँ पर हम देखें कि ये जो समीकरण दिख रहा है यह संतुलित नहीं है और इस प्रकार के जो रेडॉक्स अभिक्रियाएं होती हैं उसका जो संतुलन करते हैं हम कई विधियों के द्वारा करते हैं। एक अर्ध अभिक्रिया की विधि के द्वारा भी करते हैं, एक ऑक्सीकरण संख्या विधि के द्वारा भी करते हैं। तो चलिए हम इस समीकरण को ऑक्सीकरण संख्या विधि के द्वारा संतुलित करते हैं और ऑक्सीकरण संख्या विधि के द्वारा संतुलित करने के लिए हम मुख्य रूप से पांच पदों का उपयोग करते हैं। सबसे पहले पद में हम जिन तत्वों की ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन हो रहा है उनकी ऑक्सीकरण अवस्था ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर हम देखें MnO4 minus में जो मैग्नीज है उसकी ऑक्सीकरण अवस्था है प्लस सेवन तथा यह परिवर्तित हो रहा है Mn2+ में, यानी कि यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण अवस्था हो गई प्लस टू। उसी तरह से यहाँ पर जो फेरस आयन है यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण अवस्था है प्लस टू और यह परिवर्तित हो रहा है यानी कि ऑक्सीकृत हो रहा है जिसमें एक फेरिक आयनों में, और यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण अवस्था है प्लस थ्री। अब हम इनकी जो ऑक्सीकरण अवस्था में परिवर्तन हुआ है इसका अंतर ज्ञात करते हैं और इस अंतर या इस संख्या को हम एन फैक्टर कहते हैं। तो यहाँ पर हम देखें मैग्नीज प्लस सेवन से प्लस टू में गया तो यहाँ पर माइनस जो अंतर आएगा वो हो जाएगा प्लस फाइव का, जबकि जो आयरन है वह प्लस टू से प्लस थ्री में कन्वर्ट हुआ है तो यहाँ पर अंतर आएगा प्लस वन का। ये पहला स्टेप हुआ जिसमें हमने विभिन्न तत्वों के ऑक्सीकरण अवस्था को ज्ञात कर लिया है। अब दूसरे पद में हम जो यहाँ पर हमने एन फैक्टर पता लगाया है, तो अब मैग्नीज के लिए जो एन फैक्टर है उसका गुणा हम आयरन के एन से करते हैं और जो आयरन के लिए जो एन फैक्टर निकला है उसका गुणा हम मैग्नीज के, के लिए करते हैं। तो यहाँ पर हम इनका गुणा कर देंगे तो यहाँ पर मैग्नीज के सामने केवल एक ही लिखा जाएगा, तो ये हो जाएगा M N O four minus plus, क्योंकि यहाँ पर जो मैग्नीज के लिए एन फैक्टर फाइव था तो यहाँ पर हम फेरस से का गुणा करेंगे पाँच से, तो ये हो जाएगा five F E two plus plus यहाँ पर है एच प्लस आयन। और हम बता दें कि जो एन फैक्टर का गुणा है वह केवल बाईं ओर की के अभिकारकों के सामने ही किया जाएगा। इसके बाद हम दोनों ही तरफ यहाँ पर परमाणुओं का को बैलेंस करते हैं। तो यहाँ पर हम देखें मैग्नीज का एक ही परमाणु है और बाईं ओर दाईं ओर भी मैग्नीज का एक परमाणु है। आयरन के पांच परमाणु हैं और इसलिए हम दाईं ओर भी आयरन के जो Fe3+ है उसके सामने पांच लिख देंगे।
साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा और नेक्स्ट स्टेप में हम ऑक्सीजन को संतुलित करेंगे। तो ऑक्सीजन में हम देखें बाईं ओर एम एन ओ फोर यानी कि चार यहाँ पर ऑक्सीजन परमाणु है, जबकि दाईं ओर एक भी ऑक्सीजन परमाणु नहीं है। तो इस तरह से हम दूसरी ओर जो जल है उसके सामने हम चार लिख देंगे। तो इस तरह से ऑक्सीजन भी दोनों तरफ संतुलित हो गए हैं। इसके बाद हम अंत में हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या को संतुलित करेंगे। तो हम यहाँ पर देखें कि दाईं ओर जल के चार अणु हैं, यानी कि हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या हो गई चार दूनी आठ यहाँ पर, और इस तरह से बाईं ओर भी जो हमने H plus लिखा हुआ है उसके सामने हम आठ लिख देंगे। तो इस तरह से हाइड्रोजन की परमाणु जो आयन है उनकी संख्या भी दोनों तरफ बराबर हो गई है। अब इसके बाद अंत में हम दोनों तरफ जो चार्ज हैं उनको पता लगाकर हम अब उसका सही हमारा बैलेंस हुआ है कि नहीं हुआ है इसके हम जांच करते हैं। चार्ज बैलेंस करते समय हम देखेंगे कि यहाँ पर बाईं ओर हम देख रहे हैं एम एन ओ फोर और इसके ऊपर केवल एक नेगेटिव चार्ज है। दूसरी ओर यहाँ पर हम देखें कि एफ ई टू प्लस है और एफ ई टू प्लस के सामने फाइव लिखा हुआ है, यानी कि टू प्लस इंटू फाइव करेंगे तो टोटल यहाँ पर प्लस चार्ज हो जाएंगे टेन। उसी तरह से यहाँ पर हमारे पास हाइड्रोजन के पर वन प्लस चार्ज है और यहाँ पर हाइड्रोजन का जो नंबर है वो है एट। तो यहाँ पर हम देखें कि टेन प्लस एट तो यहाँ पर एटीन प्लस चार्ज हैं, जबकि एम एन ओ फोर में एक नेगेटिव चार्ज है। तो यहाँ पर जो फाइनल चार्ज हो जाएगा एटीन में से वन कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास सेवनटीन पॉजिटिव चार्ज बाईं ओर हमें प्राप्त हो रहे हैं। अब हम दाईं ओर भी चार्ज की गणना करते हैं तो यहाँ पर दाईं ओर हम देखेंगे कि यहाँ पर हमारे पास एम एन टू प्लस है और साथ ही जो यहाँ पर दो पॉजिटिव चार्ज हो रहे हैं, जबकि यहाँ पर हम देखें कि F E, F E three plus है और इसके सामने पाँच लिखा हुआ है, यानी कि टोटल जो प्लस चार्ज हो जाएगा वो five into three is equal to fifteen हुआ और एम एन टू प्लस के दो प्लस चार यानी कि fifteen plus two is equal to seventeen हो गए। तो यहाँ पर भी हम देखें कि दाईं ओर भी सेवनटीन प्लस चार्ज हैं और बाईं ओर भी सेवनटीन प्लस चार्ज हैं। इस तरह से चूंकि चार्ज भी दोनों तरफ बराबर हो गए हैं और इस तरह से हमारा जो पूरा समीकरण है वह संतुलित हो गया है। तो इस तरह से आ, हम विभिन्न जो रेडॉक्स अभिक्रियाएं हैं इनका संतुलन कर सकते हैं।
इसके बाद हम पोटेशियम परमैंगनेट की और भी ऑक्सीकारक अभिक्रियाओं को देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम देखें कि जो ऑक्सलेट आयन है, ऑक्सलेट आयनों को यह कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत कर देता है। यहाँ पर इसकी अभिक्रिया हम देख सकते हैं, जब हम इसकी क्रिया M N O four minus, जिसमें कि मैग्नीज की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस सेवन होती है, जब इसकी क्रिया C two O four two minus से कराते हैं, C two O four two minus में हम जानते हैं कि जो क्रोमियम है उसकी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री होती है। अम्लीय माध्यम में कराएंगे, इसलिए हम लिखेंगे plus H plus is equal to ये एम एन टू प्लस में कन्वर्ट होता है तथा यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और जल बनता है। तो यहाँ पर भी हम देखें कि जो मैग्नीज है प्लस सेवन से प्लस टू ऑक्सीकृत अवस्था में चला गया, यानी कि इसका अब स्वयं का अपचयन हो रहा है, जबकि ऑक्सलेट में जिसमें कि कार्बन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री थी, यह कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो गया है, जिसमें कि कार्बन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस फोर है। तो चूंकि कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हुई है, यानी कि इसका यहाँ पर ऑक्सीकरण हुआ है। इस समीकरण को भी हम ऑक्सीकरण संख्या विधि के द्वारा संतुलित कर सकते हैं और इसका जो संतुलित समीकरण होगा वो होगा two M N O four minus plus five C two O four two minus oxalate ion plus sixteen H plus is equal to two M N two plus plus ten C O two plus eight H two O. तो इस तरह से इसका हम संतुलित समीकरण लिख सकते हैं। इसके बाद हम और उदाहरण देखते हैं, जैसे कि एच टू एस का सल्फर में ऑक्सीकरण, और जब हम इसका ऑक्सीकरण करेंगे तो इसके लिए हम सीधे संतुलित समीकरण यहाँ पर लिखते हैं। संतुलित समीकरण में यहाँ पर हो जाएगा two M N O four minus plus five H two S plus यहाँ पर six H plus is equal to two M N two plus plus यहाँ पर फाइव सल्फर परमाणु आ जाएंगे और प्लस यहाँ पर हो जाएगा एट एच टू ओ। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि जो एच टू एस है, एच टू एस में जो सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट है वह माइनस टू है, जबकि यह सल्फर में ऑक्सीकृत हो रहा है जहां पर इसकी ऑक्सीकरण अवस्था शून्य है। एच टू एस में का सल्फर में ऑक्सीकरण हो रहा है। इसी तरह से हम और भी उदाहरण ले सकते हैं। अन्य उदाहरण है जैसे आयोडाइड आयनों का आयोडीन में ऑक्सीकरण, तो यहाँ पर हम लेंगे M N O four minus और इसमें जो टेन के आई पोटेशियम आयोडाइड के साथ जब इसमें हम अम्लीय माध्यम में क्रिया कराते हैं तो अम्लीय माध्यम में क्रिया कराने पर यह एम एन टू प्लस बनता है और साथ ही साथ यहाँ पर आयोडीन आई टू प्राप्त होता है तथा जल के अणु बनते हैं। इसी तरह से सल्फाइट आयनों का सल्फेट आयनों में ऑक्सीकरण देख सकते हैं, नाइट्राइट का नाइट्रेट में ऑक्सीकरण हम देख सकते हैं। इसी तरह से हम देखें हाइड्रोजन परऑक्साइड का जब अम्लीय माध्यम में ऑक्सीकरण होता है तो यह ऑक्सीकृत होकर जल तथा ऑक्सीजन में यह ऑक्सीकृत हो जाते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि पोटेशियम परमैंगनेट अम्लीय माध्यम में एक प्रबल ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। इसके बाद हम कुछ उदाहरण देखते हैं जिसमें यह उदासीन या क्षारीय माध्यम में यह किस प्रकार से अभिक्रिया करता है। इसके हम कुछ उदाहरण लेते हैं। उदासीन माध्यम में अभिक्रिया यदि हम देखें तो यहाँ पर हम देखें कि जो पोटेशियम परमैंगनेट है वो मैग, मैग्नीज के लवण को, मैग्नीज लवण को यह M N O two manganese dioxide में ऑक्सीकृत कर देता है। जैसे कि इसके लिए हम समीकरण लिख सकते हैं two K M N O four plus three M N S O four plus two H two O. और यह जो अभिक्रिया होती है वह जिंक सल्फेट या जिंक ऑक्साइड के द्वारा उत्प्रेरित होती है। और यहाँ पर हम देखें कि जो मैग्नीज है वह इसकी ऑक्सीकरण अवस्था यहाँ पर एम एन टू प्लस है और यह परिवर्तित होगा यहाँ पर जब अभिक्रिया के दौरान के फलस्वरूप हमें जो उत्पाद प्राप्त होंगे वो होंगे K two S O four plus five M N O two plus two H two S O four. तो यहाँ पर हम देखें कि जो मैग्नस सल्फेट था M N S O four था, जिसमें एम एन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस टू थी, यहाँ पर परिवर्तित होकर एम एन ओ टू में जा रहा है और एम एन ओ टू में एम एन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस फोर है, यानी कि प्लस टू से प्लस फोर में गया और इसका इस तरह से ऑक्सीकरण हुआ है। इसी के साथ हम देखें कि जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण अभिक्रिया है सोडियम थायोसल्फेट, जिसे हम हाइपोसोल्यूशन भी कहते हैं, इसकी क्रिया जब पोटेशियम परमैंगनेट के साथ होती है तो यह भी एक उदासीन अवस्था में होने वाली क्रिया का उदाहरण है। तो इस अभिक्रिया के लिए हम समीकरण लिखेंगे टू के एम एन ओ फोर, जब इसकी यहाँ पर two N A two S two O three यानी कि सोडियम थायोसल्फेट के साथ प्लस एच टू ओ उदासीन अवस्था में क्रिया होती है, तो यहाँ पर हमें प्राप्त होता है N A two S O four plus two K O H plus M N O two plus यहाँ पर तीन अणु सल्फर के हमें तीन सल्फर के परमाणु हमें प्राप्त होते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि इस अवस्था में भी जो ऑक्सीकरण की क्रिया होती है, जिसमें कि सोडियम थायोसल्फेट में जो सल्फर है उसका ऑक्सीकरण यहाँ पर परमाणुक सल्फर के रूप में हो जाता है और इसीलिए यहाँ पर जब हम अभिक्रिया देखते हैं तो जो अभिक्रिया मिश्रण है वो दुधिया हो जाता है। तो इस तरह से हम देखें कि पोटेशियम परमैंगनेट भिन्न-भिन्न माध्यमों में भिन्न-भिन्न प्रकार से ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं देता है। इसके बाद हम देखते हैं पोटेशियम परमैंगनेट के उपयोग। क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग बेयर्स रीजन के रूप में ऑक्सीकारक के तौर पर विभिन्न कार्बनिक अभिक्रियाओं में किया जाता है। इसके अलावा हम देखें कि यह ऑक्सलेट्स या फेरस साल्ट्स का या फिर यहाँ पर हम देखें कि हाइड्रोजन परऑक्साइड, इन सभी के वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में या वॉल्यूमेट्रिक एस्टिमेशन में हम इनका उपयोग करते हैं। तो जैसे या जिस सूत्र के द्वारा हम इसे ज्ञात करते हैं वो है M one V one by N one is equal to M M two V two by N two. तो इस तरह से यहाँ पर हम पोटेशियम परमैंगनेट की सहायता से ऑक्सलेट आयनों का, फेरस साल्ट का या फिर हाइड्रोजन परऑक्साइड का यहाँ पर हम वॉल्यूमेट्रिक एस्टिमेशन प्राप्त कर लेते हैं। इसके अलावा बहुत सारे जो हैलाइड्स हैं उनके क्वालिटेटिव एनालिसिस के तौर पर भी इस प्रक्रिया में भी इनका उपयोग किया जाता है। जैसे कि हम आयोडाइड है आयनों को यह आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है, तो इस तरह से आयोडीन का जो है वह यहाँ पर हम की, की मात्रा ज्ञात करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। इस समीकरण को हम इस तरह से लिख सकते हैं, two K M N O four plus ten K I plus eight H two S O four. जब इनकी क्रिया होती है तो ये प्राप्त होता है हमें six K two S O four plus two M N S O four plus five I two plus eight H two S O four. और इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर चूंकि आई टू बन रहा है और इसका उपयोग कितना यहाँ पर पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग हुआ है, इसके आधार पर हम यहाँ पर आयोडीन का क्वालिटेटिव एनालिसिस करने में उपयोग करते हैं। इसी तरह से हम देखें कि ब्रोमीन के क्वालिटेटिव एनालिसिस के लिए भी यहाँ पर हम करते हैं, जैसे कि पोटेशियम परमैंगनेट की क्रिया जब टेन बी आर के साथ होती है अम्लीय माध्यम में, तो यहाँ पर two K M N O four plus ten B R plus यहाँ पर हम लेंगे eight H two S O four is equal to यहाँ पर प्राप्त होता है हमें six K two S O four plus two M N S O four plus five यहाँ पर ब्रोमीन प्राप्त होते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर एट जल के अणु बनते हैं। तो यहाँ पर भी हम देखें क्योंकि यहाँ पर ब्रोमीन बनता है तो जो विलयन होता है वो यहाँ पर ब्राउन कलर का हो जाता है तथा आयोडीन प्राप्त होने पर विलयन का रंग पर्पल कलर का हो जाता है। तो इसके आधार पर हम यहाँ पर आयोडीन या ब्रोमीन की पहचान कर लेते हैं और इस तरह से इनके क्वालिटेटिव एनालिसिस में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा हम देखें कि पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग विभिन्न प्रकार के जो टेक्सटाइल फाइबर्स होते हैं, या ऊन हो या कॉटन हो या फिर सिल्क हो, इनके ब्लीचिंग के लिए भी इनका उपयोग किया जाता है। क्योंकि हमने देखा कि जब अम्लीय माध्यम में इसकी क्रिया होती है तो ये नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज करता है। तो ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है वह इन रंगीन पदार्थों का रंग उड़ाने के काम आती है, यानी कि ब्लीचिंग में इसका उपयोग होता है। इसके अलावा हम देखें जो ऑयल होते हैं, तेल जो होते हैं, उनको भी ब्लीच करने के लिए, रंगहीन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसकी ऑक्सीकारक अभिक्रियाओं का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह से हम देखें कि दोनों ही हमारे यौगिक पोटेशियम डाइक्रोमेट तथा पोटेशियम परमैंगनेट जो कि संक्रमण धातुओं के यौगिक हैं, विभिन्न रासायनिक प्रक्रियाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं और प्रबल ऑक्सीकारक के तौर पर इनका उपयोग किया जाता है। मिश्र धातुओं को हम मुख्य रूप से दो भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। एक आयरन युक्त मिश्र धातुएँ, जिन्हें हम फेरस एलॉय कहते हैं, तथा दूसरी आयरन विहीन मिश्र धातुएँ, जिन्हें हम नॉन फेरस एलॉय कहते हैं। यदि हम फेरस एलॉय को लें तो इसमें मुख्य रूप से आयरन का तथा कार्बन होते हैं तथा थोड़ी मात्रा में इसमें क्रोमियम, वेनेडियम, टंगस्टन तथा मोलिब्डेनम होते हैं। पुनः कार्बन की प्रतिशत मात्रा के आधार पर हम फेरस अलॉय को दो भागों में बांटते हैं। यदि आयरन के साथ कार्बन की प्रतिशत मात्रा शून्य दशमलव एक से कम होती है तो उसे हम आयरन एलॉय या लौह मिश्र धातुएँ कहते हैं। जबकि यदि आयरन के साथ कार्बन की प्रतिशत मात्रा शून्य दशमलव एक से अधिक होती है तो इस प्रकार के एलॉय या मिश्र धातुओं को हम स्टील एलॉय या इस्पात मिश्र धातुएँ कहते हैं। तथा यहाँ पर हम देखें कार्बन और आयरन के अलावा जिस भी प्रकार की धातु उपस्थित होती है उसके हिसाब से इन्हें नाम दिया जाता है। जैसे यहाँ पर यदि क्रोमियम धातु उपस्थित हो तो इसे हम क्रोमियम स्टील, यदि वेनेडियम उपस्थित हो तो वेनेडियम स्टील, यदि टंगस्टन उपस्थित हो तो टंगस्टन स्टील तथा यदि मोलिब्डेनम उपस्थित हो तो इसे मोलिब्डेनम स्टील कहा जाता है। दूसरी ओर जो आयरन विहीन मिश्र धातुएँ होती हैं, नॉन फेरस एलॉय होती हैं, इसमें आयरन उपस्थित नहीं होता है। हम देखें कि बहुत से संक्रमण धातुओं के साथ कुछ असंक्रमण धातुएँ भी मिलकर एलॉय का निर्माण करती हैं, जैसे कि एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज, जिसमें कि एल्यूमिनियम के साथ कॉपर मिश्रित होता है। इसी तरह से हम देखें डुरेलुमीन, यह भी एक मिश्र धातु है जिसमें कि आयरन उपस्थित नहीं होता है। इसी तरह से जो मैग्नेलुमीन, जो कि मैग्नीशियम का अलॉय होता है, तथा इसके अलावा इलेक्ट्रॉन एलॉय है। इसके अलावा एक गामा एलॉय भी होता है और ये विभिन्न प्रकार की मिश्र धातुएं जिसमें कि आयरन उपस्थित नहीं होता है, भिन्न-भिन्न प्रकार से उपयोग में लाई जाती हैं। इसके अलावा भी हम देखें कि कुछ जो बहुमूल्य धातुएं हैं जैसे कि कॉपर, इसके साथ जब हम जिंक को मिलाते हैं तो हमें जस्ता मिश्रित करने पर हमें एलॉय प्राप्त होता है, उसे हम पीतल कहते हैं। इसी तरह से जब कॉपर के साथ टिन मिश्रित होता है तो प्राप्त एलॉय को हम कांसा कहते हैं और इस प्रकार के एलॉय भी बहुत अधिक उपयोगी होते हैं।